सबी धर्शकों को मकर संक्रांती की हारदीक शुब कामनाय मैं उमीद करती हूँ कि इस मकर संक्रांती पर आपकी सारे मनों कामनाय पुरी होगी और आपको सर्वकलेशों, परेशानियों और कष्टों से मुक्ती मिलेगी हर साल में 12 संक्रांती होती है याने जब सूर्य नारायन किसी भी राशी में प्रवेश करते है तब उसे संक्रांती कहते है आज सूर्य देव का मकर राशी में आगमन हुआ है इसलिए इस शुब दिन को मकर संक्रांती कहते है 12 संक्रांती यों में से मकर संक्रांती को सबसे शुब और लाभतायक मूर्द माना जाता है इसलिए इस दिन पर सूर्य देव की उपासना करना या उनके मंत्रों का जाप करना बहुत ही असरदार माना जाता है आज इस वीडियो में मैंने अपने जीवन में सकारात्मक उर्जा खीच कर सर्वन नकारात्मकता दूर करने के सूर्य मंत्र के मूर मंत्र और किसी भी मनो कामना की पूर्ती करने के अत्यन तचमतकारी सूर्य मंत्र के बारे में बताया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आजाएगा तो कृपिया सस्क्राइब करना मत भुलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें अपने मन, शरीर, आभा और मकान में सकारात्मक उर्जा खिचने के लिए आगे पताए हुवे मंत्र का आप एक माला याने 108 बार शाहन्त चित्त से चाप कर सकते हो मंत्र ओम् रिम् रिम् सुर्या या नम् आमा हां ओम् ओम् रिम् रिम् सुर्या या नमा हां अगर आप किसी भी मन में बसी मनो कामना की पूर्ति करना चाहते हो या किसी भी काम कारिय में सफलता पाना चाहते हो तब आगे पताए हुवे सुर्या नारायन के मंत्र को 21, 51 या 108 बार बोल सकते हो मंत्र ओम् रिम् रिम् सुर्याय सहस्त्र किरनाय मनो वांचित्फलं देही देही स्वाहा ओम् रिम् प्रभू सबका कल्यान करेंगे प्रभू स्वाइब रिम् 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 रिम्